नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल education studypoint पर। दोस्तों, आपके चैनल पर बिहार शिक्षक भर्ती, बिहार स्पेशल लगातार आपको क्लासेस दी जा रही हैं और वही प्रश्न आपको कराएँगे जो आपके पेपर में आए। कम ही प्रश्न होंगे, लेकिन जो होंगे वो सॉलिड होंगे। तो चलिए, कोई फालतू की बातें नहीं होंगी, सीधा प्रश्नों की तरफ चलेंगे। बिहार स्पेशल है ये, बिहार सामान्य अध्ययन है ये। तो देखिए, बिहार की कितनी आबादी के पास रोजगार है? एक चौथाई, एक तिहाई, आधा या दो तिहाई? आप में से कितने लोगों को पता है इस प्रश्न का उत्तर? मुझे लगता है इनफैक्ट सबको पता होगा। तो दोस्तों, बिहार की जो आबादी है उनमें से एक तिहाई लोगों के पास क्या है? रोजगार है। क्वेश्चन नंबर टू, वैशाली के कुंड ग्राम में महावीर का जन्म कब हुआ? वैशाली के कुंड ग्राम में महावीर जी का जन्म कब हुआ? चार सौ सत्तर में, पाँच सौ चालीस में, पाँच सौ नवासी में, छह सौ तेरह ईस्वी में। तो दोस्तों, इसका जो सही जवाब आपका होगा वो होगा 540 ईसा पूर्व, यानी 540 में वैशाली के निकट कुंडग्राम में महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन, ध्यान पे देखिए आराम से, हर प्रश्नों का उत्तर सोच समझ के। तो क्या होगा इस प्रश्न का जवाब बताइएगा आप लोग। सोलह सौ छप्पन, सोलह सौ इकसठ, सोलह सौ छाछठ, सोलह सौ इकहत्तर। सवाल क्या है आपका? पटना में गुरु गोविंद सिंह का जन्म किस वर्ष हुआ था? प्रश्नों का लेवल ठीक ठाक है, ढंग से सोचकर बोलिएगा। दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा 22 दिसंबर सोलह सौ छाछठ। इतना तो आपको पता ही था, ये तो आपको पता है भैया, 22 दिसंबर सोलह सौ छाछठ। तो पटना में दोस्तों गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ सोलह सौ छाछठ ईस्वी में, और वो दिन था 22 दिसंबर का। अगला प्रश्न, बिहार में बक्सर का युद्ध कब हुआ? जबरदस्त प्रश्न है, ध्यान से बताइएगा सोच समझकर। बिहार में बक्सर का युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ चौंसठ। खैर इसका उत्तर सबको पता है दोस्तों, सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। और ये जो युद्ध हुआ ये बक्सर नगर के आसपास ईस्ट इंडिया कंपनी के हेक्टर मुनरो और मुगल तथा नवाबों की सेनाओं के बीच लड़ा गया, जिसमें बंगाल के जो नवाब मीर कासिम थे और अवध के नवाब शुजाउद्दौला तथा मुगल बादशाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना अंग्रेजी कंपनी से दोस्तों लड़ रही थी। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर बताइए, बिहार में स्वराज्य दल का गठन कब हुआ? 1920, 1921, 23, 27। तो दोस्तों स्वराज्य दल का गठन हुआ था 1 जनवरी 1923 को। कब? 1 जनवरी 1923 को स्वराज्य दल का गठन हुआ था। अगला क्वेश्चन, बिहार सोशलिस्ट पार्टी के अध्यक्ष कौन थे? रामवृक्ष बेनीपुरी, आचार्य नरेंद्र देव, कर्पूरी ठाकुर या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आचार्य नरेंद्र देव। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन बिहार विधानसभा के स्पीकर नहीं है? तो त्रिपुरारी प्रसाद सिंह ये तो थे, गुलाम सरवार और ये भी हैं, और रामदयालु सिंह ये भी हैं। तो दोस्तों अरुण कुमार सिंह ये जो है विधानसभा के स्पीकर नहीं है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ध्यान से देखिए, बिहार पंचायत समिति और जिला परिषद अधिनियम कब लागू हुआ? इकसठ, बहत्तर, चौरासी, बानवे। क्या लगता है आपको? कमेंट करके बताइए। दोस्तों इसका जो राइट आंसर आपका बनेगा वो कुछ किताबों में बानवे है तो कुछ किताबों में तिरानवे है। तो भैया आपको अपने हिसाब से उत्तर देना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बनेगा बानवे, तिरानवे दोनों, जो भी आपका दिया रहेगा आप कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, खैर इसके बारे में आपको कुछ डिटेल भी अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो वो भी जान लो। जैसे कि ये जो अधिनियम था, पुराना अधिनियम, इसको निरस्त भी किया गया और फिर बिहार पंचायत राज अध्यादेश 2006 में बना था और जिसे बिहार पंचायत अधिनियम 2006 के रूप में भी माना जाता है। तो खैर कुछ जगह अभी इसको भी माना जा रहा है, मतलब सही उत्तर, और कुछ जगह 2006 को भी माना जा रहा है। अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 9, ध्यान से, क्या होगा? बिहार से बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदी किस अन्य नदी के मिलने से बहती है? गंडक, कोसी, स्वर्णरेखा, महानंदा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? जवाब करिएगा, क्या होगा सही जवाब? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कोसी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा नगर गंगा नदी के किनारे नहीं है? तो दोस्तों उसका नाम है क्या? मुंगेर, भागलपुर, दरभंगा या पटना? तो दोस्तों इसका जो सही जवाब होगा वो होगा Darbhanga. That means option number C is the right answer. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, 1942 के बाद भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान क्रांतिकारियों ने नेपाल के तराई क्षेत्र में किस प्रशिक्षण केंद्र का गठन किया था? ये इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो अगर गलत हो जाए तो फिर समझ लो गड़बड़ है।
आजाद क्रांति या आजाद दस्ते या आजाद हिंदुस्तान, आजाद आवाज। तो दोस्तों पहले वेरी इंपॉर्टेंट मारो इसको, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका जो दोस्तों सही जवाब होगा वो होगा क्या? आजाद दस्ता, ये वाला ऑप्शन नंबर बी, यस। और इसके जो स्थापना किया था वो किए थे, उनका नाम था राजविलास। नेपाल में इसकी स्थापना भी हुई, क्योंकि नेपाल तब भारत से अलग तो था नहीं, तो उन्होंने प्रथम गोरिल्ला प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना भी की थी, तो ये भी आप जानते रहिए। अगला क्वेश्चन, ये तो भाई सबको पता है, बिहार का पहला राज्यपाल कौन था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा क्या, डॉक्टर जाकिर हुसैन या जयराम दास? दोस्तों सही जवाब सबको पता है, तो मैं टाइम क्यों बर्बाद करूं। जयराम दास इसके दोस्तों होंगे। और भारत की स्वतंत्रता के बाद जो जयराम दास दौलत राम थे, इनको भारत का पहला राज्यपाल नियुक्त किया गया। और भारत की स्वतंत्रता से पहले जेम्स सिम्पटन थे, जो 1 अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस, चौंतीस को नियुक्त बिहार के पहले राज्यपाल थे। तो ये बारीक बातें हैं, जानते रहो। क्वेश्चन नंबर 13, ये शायद सबको ना पता हो लेकिन जानते रहिए। बिहार विधानसभा की स्थापना संविधान के किस अनुच्छेद के तहत हुआ? अनुच्छेद 170, 71, 69, 73। दोस्तों इसका राइट आंसर है अनुच्छेद 170, यस। अगला क्वेश्चन, बिहार के जिला प्लेसमेंट और विकास परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? जिलाधिकारी, जिला विकास अधिकारी, वित्त मंत्री, मुख्यमंत्री। क्या लगता है आपको? बताइए फटाफट जल्दी से, क्या लगता है आपको? तो दोस्तों यहां पे सही जवाब मुझे उम्मीद है कि आप में से काफी लोगों को जरूर पता रहा होगा, और जिसको पता था वो प्लीज मेरे को कमेंट में अपना नाम जरूर लिखिएगा। क्या नाम था आपका, जरूर बताइए अपना नाम कि हाँ सर मेरे को पता था ये। तो बिहार के जिला प्लेसमेंट और विकास परिषद के जो अध्यक्ष हैं, जो अधिकारी हैं, वो हैं जिला विकास अधिकारी। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सोच समझकर। बिहार में किस मंडल में सर्वाधिक जिले हैं? पता होगा सबका कि नहीं पता है? इसीलिए मैं कहता हूं इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सोच समझकर। बिहार के तीन प्रमुख मंडल कौन कौन, कहां पे सबसे अधिक जिले हैं?
दोस्तों वो है मगध। आपको लगेगा पटना, पर ये मगध है। जो मगध है दोस्तों, ये पाँच जिलों वाला प्रमंडल सिर्फ मगध है, ये जान लीजिए। और चार जिलों वाला प्रमंडल वो कौन है, ये आप कमेंट में बताओगे। अगला क्वेश्चन, कोसी नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? बताइए, जल्दी करिए, फटाफट बताइए, आपको पता है, सब पता है आपको। Yes, Someshwar range, Mangmore Mahabharat range या फिर सप्तकौशिकी नेपाल। तो नेपाल तो सबको पता है, नेपाल पे निकलती है कि महाभारत रेंज या सप्तकौशिकी। बताइए बताइए फटाफट जल्दी से। कोसी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है, महाभारत रेंज या सप्तकौशिकी? मुझे लगता है कि आपको जरूर इसका उत्तर पता होगा। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा option number D, yes, Saptakoshiki Nepal. Nepal में सप्तकौशिकी, यहीं से इसका उद्गम स्थल है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, बिहार के किन तीन जिलों में झरना है? सीतामढ़ी, चंपारण, पूर्णिया। दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, गया, रोहतास, नवादा। ये तीन जिले ऐसे हैं जहाँ पर क्या है, झरने हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस मिट्टी को भांगर मिट्टी कहा जाता है? भांगर मिट्टी बताइए। तो दोस्तों जलोढ़ मिट्टी को, किस मिट्टी को? जलोढ़ मिट्टी को, लेकिन पुरानी की नई, ये भी बड़ी बात है, इसीलिए कहते हैं फंसा सकता है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी, ऐसे प्रश्न आते हैं कि यार मैं तो पढ़ा था सिर्फ जलोढ़ मिट्टी को और पेपर में नई पुरानी कह दिया तो बात बिगड़ जाता है। तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी को ही भांगर मिट्टी कहते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर, कमेंट करके जल्दी से बताइए। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा क्या? भागलपुर, मुंगेर, वैशाली। यस, इसका right answer option number A है। ये बिहार के तीन जिले हैं जहाँ पर यह चीनी मिट्टी पाई जाती है, भागलपुर, मुंगेर और मुंगेर और वैशाली। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये रहा, बिहार का सबसे पुराना उद्योग कौन सा है? जूट, चीनी, ऊनी या चमड़ा? तो सबको पता है भाई, जूट उद्योग। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा।
तो अब आप लोग कमेंट बॉक्स में नीचे लिखिए कि आप बिहार स्पेशल में और क्या टॉपिक चाहते हो। हालांकि मेरी पूरी उम्मीद रहती है, पूरी पूर्ण कोशिश है कि वही दूंगा जो पेपर में आएगा। बाकी फिर भी अपना फीडबैक आप ज़रूर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और हाँ, शेयर करें, लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.